तो नमस्ते दोस्तों स्वागत करतों आप से भी को हमारे यूट्यूब चैनल CST Solution में जी हाँ दोस्तों UIDA के तरफ से गुसना किया गया है कि अभी तक जो है अगर आप लोगों ने आपके आधार कार्ड में किसी भी तरीके का डोकुमेंट अपडेट नहीं किया है तो अभी आप लोग निस्रुक में कर सकते है जिसकी एक लिमिटेड डेट है तो उसी डेट के हिसाब से आप लोग जो है ये निस्रुक कर सकते है जिसका डेट है इसी महिने का जून का 14 तारिक ठीक है दोस्तों तो अगर आप लोगों ने लास्ट डेट नहीं देखा तो यहा आपके आधार में मुबाइल नमबर अपडेट रहना जरूरी है जी हाँ दोस्तो तो चलिए इस सुविधा का लाप आप लोग भी उठाए और साथी साथ मैं आप सभी को दिखाऊंगा कि किस तरीके से क्या किया जाता है तो दोस्तो अभी हम लोग पहुँच चुगे हमारे लेप्टॉप की स्क्रीन पर जहां पर आप सभी को दिख रहा होगा हमारा यूटूब का पेज़ खुला हुआ है यहां पर आप लोग pen card related, e-district related काफी सारी जान कर रहा है पास सकते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताक कि इसी तरीके का informative वीडियो आपसे मिस ना है तो चले वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले जो है हम यूएडिय के official website में आ जाते हैं जहां पर आप लोगों को clearly दिख रहा होगा कि did you get your आधार issue 10 years back and never got it updated इसका मतलब है अगर आपने अपना अधार कर 10 साल पहले बनवाया था और उसमें कुछ भी अपने अपडेट नहीं किया तो अभी अपडेट करने का प्रोसेस चल रहा है और जो कि यहां पर clearly mention किया गया है free of cost हो रहा है जी हां अगर आप किसी भी enrollment center में जाके करवाते हैं त तरफ से तो इस लाब का आप लोग सुविदा जरूर उठाए ठीक है दोस्तों और अपने परिजन तथा दोस्तों को भी यह suggest करें कि इस सुविदा का लाब उठाए तो चलिए अभी हम लोग जो है प्रोसेट करते हैं तो सबसे पहले हम जो है इस प्रोसेस को करनी के लिए आपको अगर खुद से आप करते हैं तो आधार में मुबाल नंबर अपडेट रहना सबसे जरूरी है यह बात ध्यान रखेगा ताकि OTP की थ्रो हम जो है अपने आधार की एकांट में लोग इन करके उसके बाद हम यह काम कर सकते हैं तो चलिए हम वीडियो को सुरू करते है वेलकम टू आधार यहां पर आप सबी को दिख रहा होगा लोगं का उप्शन जहां पर हम लोगिन पर क्लिक करते हैं लोगिन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर मांगा जाएगा और capture फिल करके send OTP पर क्लिक करना है तो जैसे ही आपके registered मुबाल में OTP आता है उसे आप यहाँ पर डाल के login कर सकते हैं चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर यहाँ पर type कर लेते हैं जैसे कि आप सभी को दिख रहा होगे यहाँ पर हम लोगों ने आधार नंबर वो type कर लेते हैं जैसे हैं यहाँ पर लिखा हुआ capital letter small letter जो भी लिखा हुआ है उसे हम लोग यहाँ पर डाल के login कर लेते हैं अगर capture कलत होता है तो आप फिर से type कर ले ठीक है तो यहाँ पर हम लोग send OTP पर क्लिक कर लेते हैं तो जैसे ही OTP मेरे mobile पर रेजिस्टर होता है तो मैं वहाँ पर डाल के login कर लेता हूं ठीक है दोस्तों यह मेरा खुद का कर रहा हूं तो आप लोग ध्यानपूर बग देखिएगा और मैं भी ध्यानपूर बग कर रहा हूं ताकि कि किसी और यहां पर कुछ सारे options आपको दिखाए देंगे जैसे कि डाउनलोड अधार अपडेशन और भी सारे option आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा अगर आप लोग नए हैं तो जुड़े रहे और जितने भी पुराने हमारे वेली भाई या फिर कोई दूसरा व्यक् आपको लाइट भी डाउन चल रहा है तो हम लोग पेसेंट्स रखे ये काम करेंगे तो आप सभी को दिख रहा होगा यहां पर अगर मैं अपना आधार डाउनलोड करना चाहूं तो यहां से डाउनलोड कर सकता हूं अगर पीबीसी कार्ट चाहिए तो मैं यहां से ओडर कर सकता होँ अगर लोग कुछ नहीं करना हो तो थीक है दोस्तो आभी हम लोग यह कुछ causes देएंट करना है कि दोस्तों तो यहाँ पर आप लोग स्क्रॉलडाउप कीजीगा और नीचे करना पड़ेगा तो थीक है दोस्तों इस लाप का आप लोग सुभिदा जरूर उठाएं तो यहां पर मैं आप सभी को दिखाना चाहूंगा यहां पर आपको je कर लेना है ठीक है दोस्तों जैसे आप लोग यहां पर क्लिक करेंगे कुछ यहां पर एडवाइस वगेरा लिखा हुआ है तो यहां पर आप सभी को दिख रहा होगा है कुछ एडवाइस लिखा हुआ है और यहां पर जो है देट फिर से मेंसन गया है तो आप सभी को यहां प आपढ़े नाप पर यहां पर नेक्स पर क्लिक करनके यहां पर नाम बगेरा डीटेl पूरा यहां पर जहें हें लोगो को यहां पर जो है I verified that above details are correct तो यहां उपर जितने भी सारे details है वो सारे मेरे correct हैं मुझे यहां पर कोई भी correction करवाना है नहीं मुझे सिर्फ documents update करवाना है तो मैं यहां पर click करके next पर click कर लेता हूं ठीक है दोस्तो तो आग प्लोग भी देखते रहे हैं मैं खुत कहीं कर रहा हू लाइब कर हूँ आप सभी के सामने तो बने रहे हैं यह इस वीडियो के साथ और step by step में आप सभी को दिखाऊंगा तो यहां पर clearly guidance लिखा हुआ है documents update का कि documents साच सुछ भी less than 2MB, 2MB से नीचे होना चाहिए और जो supported format है वो है JPG, PNG, PDF मैं आप लोगों को recommend करूंगा कि आप लो दिखे और जो वो फटता नहीं है एकदम clear रहता है ठीक है दोस्तों तो मैं आप लोगों को PDF recommend करूंगा तो चलिए यहां पर हम लोग जो है proof of identity के लिए यहां पर एक document से लग करना रहेगा तो यहां पर हम लोग जो है drop down से select कर लेते हैं मैं आप लोगों को बताऊंगा यहा क्या क्या documents चाहिए होता है डाविल नाइसेंस वगला government ID इंडिन पासपोर्ट और काफी सारा option यहां पर आप सभी को दिख गया होगा तो यहां पर मैं proof of ID के लिए pen card select कर लेता हूं ठीक है दोस्तों अगर आप लोगों का pen card नहीं है तो आप voter ID भी select कर सकते हैं आप दोनों ह ही मैंने PDF में बना रहा है तो यहां पर आप सभी को दिखाए जिरा है कि किस तरीके से क्या upload करना रहेगा ठीक है दोस्तों यहां पर clearly mention गया है कि the pen card, e-pen card, must have name और photograph of the resident तो pen card में मेरे नाम भी है और photo भी तो इसे मैं आराम से यहां पर upload कर सकता हूं तो ठीक है दोस्तों यह यहां पर हम लोग क्लिक करेंगे view details and upload उसके बाद फिर से हम continue to upload पर क्लिक करेंगे जैसे हम लोग यहां पर click करेंगे यह आपको redirect करेगा अपने PC के folder पर जहां पर जो है आपने save किया हूआ documents तो चले हम लोग यहां से जो है वो pick कर लेते हैं तो मैं अपने folder पर जाता हूं ज click कर लेते हैं ठीक है दोस्तों तो मैंने PDF पर convert कर लिया था तो यहां पर हम लोग pen cut को जो है upload कर चुके हैं पूरा 100% यहां पर होने दीजिए और यहां पर image को आने दीजिए उसके बाद आप logo के लिए next button enable हो जाएगा ठीक है दोस्तों तो अभी हम लोग थोड़ा wait कर लेते है तो जैसे आप लोग देख रहे हैं यहां पर 100% होगा है और जो यहां पर pen cut का जो है image बनके आ जाएगा मैं आप लोगों को दिखाऊंगा थोड़ा time लग रहा है दोस्तों आप लोग बने रही है आप लोग wait कीजिएगा दोस्तों यहां पर यहां पर नेट्रोक का थोड़ा बहुत issue के वज़े से यह नहीं हो पा रहा है तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता रहोंगा कि किस तरीके से आपको upload करना रहता है ठीक है दोस्तों तो हम लोग ने proof of id तो pen cut जो है डाल दिया है लेकिन यहां पर आप सभी को तो यहां पर आप सभी को दिख गया होगा कि यहां जो है pen cut का एक photo छपके आ गया है मतलब यह अच्छे तरीके से clearly upload हो चुका है तो अभी हम लोगों को जहें proof of address के लिए और एक document submit करने रहेगा ठीक है दोस्तों यह हो गया proof of id के लिए ठीक तो वही आप लोग upload करें तो यहां पर मैं अपना voter id जो है select कर लेता हूं उसके बाद यहां पर फिर से documents advisory दिया जाएगा कि किस तरीके से आपको documents clearly upload करना रहेगा बस वही सब लिखा हुआ है तो इसको हम ok कर लेते हैं और फिर से view details and upload documents पर click करते हैं उसके बाद continue to upload पर click करे लेकिन आप लोगों को में full details दे रहा हूँ तो यहां पर जहें मेरा documents पड़ा हुआ है सारा तो मैं यहां से जो voter id जो है PDF में बना के रखा हूआ हूँ उसको मैं फिर से upload करता हूँ ठीक है तो यह भी upload होने में थोड़ा बहुत time लग जाएगा तो आप लोग wait कीजिएगा cancel हो जाएगा और जो भी आपका वो प्रोसेस में ही रह जाएगा तो जैसे आप सभी को दिख रहा होगा यहां पर फिर से मेरा water id जो है अच्छे तरह की से आ गया है तो यहां पर हम लोगों को जो है यहां पर फिर से आपको scroll down कर लेना है और नीचे कुछ check mark है उसको आपको पूछा जाएगा अगर सारा कुछ आपने सही तरीकी से डाला है तो आप okay कर सकते हैं या फिर cancel करके दुबारा आप चेक करके अच्छे तरीकी से डाल सकते हैं तो हम लोगोंने सही तरीकी से डाला है तो okay पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अप्लोड होने में थोड़ा टाइम लग जाएगा दोस्तो आप वीडियो स्किप भी कर सकते हैं मैं इसको थोड़ा बहुत आगे आप सभी को दिखाऊंगा कि डियर रेसिडेंट दिसर्विस इट फ्री ऑफ कोस्ट तिल फिर से वही लिखा हुआ है कि इतने सक्सेस्फुली जो है यह फॉम सब्मिट हो चुका है और यहाँ पर एमांट आप सभी को जीरो दिखा रहे हैं ठीक है दोस्तो तो अभी हम लोग जहें इस एकनोलेजमेंट को डाउनलोड कर लेते हैं ताकि फर्दर हम इन फूचर इसे चेक कर सके कि यह एप्रूब हुआ ह है या फिर रिजेक्ट हो गया है ठीक है दोस्तो तो जैसे आप सभी को दिख रहा होगा मेरा एकनोलेजमेंट यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है तो आप भी इस सुविधा का लाब उठाएए और अपने परीजनों दोस्तों तथा अपने फेमिली मेंबर के साथ शेर किज किजिए ताकि इसी तरीकी का जो है आप लोगों का किसी भी क्वेरी हो क्वेशन हो आप मुझे सीधे इंस्ट्राग्राम में भी पूछ सकते हैं और में रिप्लाइ जरूर दूंगा तो चलिए दोस्तों थेंक्यू